नमस्कार, स्वागत है आपका Doctor Saheb में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मेरे साथ बैठे हैं डॉक्टर राजीव रंजन, जो कि बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियंस में से एक हैं। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं कि ठंड के दिनों में जो Asthma पेशेंट्स होते हैं, जो दमे के मरीज़ हैं, उनके लिए क्या-क्या दिक्कतें बढ़ जाती है, वो अपना प्रिवेंशन कैसे करें कि उन्हें ठंड के दिनों में ज़्यादा तकलीफ ना हो। सबसे पहले Doctor Saheb नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सौम्या जी।
Doctor Saheb, जो दमा के मरीज़ होते हैं उन्हें अक्सर सांस फूलने की समस्या तो रहती ही है आम दिनों में भी, लेकिन ठंड के दिनों में ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो मैं चाहूँगी आप हमारे जो दर्शक हैं उन्हें बताएं कि ये अचानक क्यों बढ़ जाती है और इससे खुद को बचाए कैसे रखें।
ऐसा सौम्या जी, बिल्कुल आपने कहा कि जो दमे के मरीज़ हैं उनके लिए ठंड एक ऐसा मौसम है जो आप समझ लीजिए कि उनके लिए तो एक कहर का पर्याय बन के आता है। बहुत सारे लोग ठंड को, ठंड का स्वागत करते हैं, जो जवानों में ठंड का स्वागत होता है, या जो स्वस्थ लोग हैं कि ठंड आएगा, लिहाफ के अंदर रहेंगे, स्वेटर पहनेंगे, सूट पहनेंगे और ठंड में मतलब उतनी थकान नहीं होती है, पसीने चले, तो ठंड का स्वागत होते हैं। लेकिन जो दमा के मरीज़ हैं उनके लिए ठंड एक, एक तूफान सा लेकर के आता है, क्योंकि अधिकतर जमे, दमे के मरीजों को ठंड के मौसम में खांसी बढ़ जाती है, दम, क्योंकि कोई भी अगर इन्फेक्शन होगा, Asthma का एग्रीवेशन जो कहते हैं, तो ब्रोंकियल Asthma तो है ही है, मतलब थोड़ा भी अगर एलर्जन अगर ज़्यादा हुआ तो आपकी जो सांस की नली है वो और सिकुड़ जाती है, हाइपर रिस्पॉन्सिव हो जाता है जो नलियाँ हैं, सांस की नलियाँ, और आपका दम फूलना तेज़ हो जाता है। और जब तेज़ हो जाएगा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि जब Asthma एग्रेवेट कर जाता है तो कभी-कभी मरीज़ को, जिसको कहते हैं कॉर पल्मोनेल या नीमोथोरैक्स, यानी लंग्स के अंदर हवा भर जाना या लंग्स का असर आपके हार्ट पर आ जाना, वो सारी चीज़ें होती हैं। इसलिए ठंड के मौसम में दमे के मरीजों को हमेशा आगाह किया जाता है, सचेत किया जाता है कि सवेरे, खास करके जब पटना का भी ए क्यू क्वालिटी इंडेक्स इतना पुअर हो गया है, एयर क्वालिटी इंडेक्स, कि इसमें बाहर न निकलें सवेरे के सवेरे, क्योंकि हो सकता है कि वो हवा जो प्रदूषण वाली हवा, प्रदूषण इसके लिए आप सम, आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा ये जहरीला असर डालता है प्रदूषण, जिसकी आप कल्पना नहीं, एक अकल्पनीय है। तो ये प्रदूषण से बचना होगा। अगर दमे के मरीज़ के सामने कोई अगर सिगरेट पीने वाला आदमी है, वो अगर आ गया तो सिगरेट का एक कण उसको दमे को बढ़ा सकता है। तो ठंड के मौसम में, ठंड में जहाँ बाहर निकलें, रात में, अगर रात में कोशिश करें कि देर रात में आप बाहर न जाएं, बाहर निकलें तो पूरे सावधानी के साथ, पूरे विंटर क्लोथ्स के साथ आप बाहर जाएं और कान को ढके रहें। ठंड, ठंडी और बर्फीली हवा का प्रवेश आपके खून खून की नलियों को तो सिकुड़ता ही है, ये जो सांस की नली है उसको भी कंस्ट्रिक्शन करता है और सांस की नलियों को जब कंस्ट्रिक्शन करेगा तो आपकी, आपका लक्षण बढ़ेगा, आपका सिम्टम बढ़ेगा और दमे से आप व्यथित नजर आएंगे, दमे से आप, और हो सकता है कि आपको ये काल के मुंह तक भी ले जाए, इसलिए आप इसको बच करें।
जी डॉक्टर साहब, अभी आपने हमें ये बताया कि बचना कैसे है, लेकिन अगर मान लीजिए किसी की सांस फूलने की समस्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है तो वैसी स्थिति में क्या करना है?
एक चीज़ मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ कि Asthma के मरीज में जो सबसे बड़ा इलाज है दमा के मरीज में, वो है इन्हेलर। यहाँ कई मरीज आते हैं, जो मैं आपको व्यावहारिक समस्या कहता हूँ, जहाँ इन्हेलर का नाम लिए उनके मन में लगता है कि डॉक्टर साहब अब तो ये अंतिम स्टेज वाला आपका ट्रीटमेंट दे रहे हैं। मैं आपके माध्यम से कॉमन पब्लिक को एक एक बात संदेश देना चाहता हूँ कि इन्हेलर Asthma का, दमा का, का पहला मैनेजमेंट का सूत्र है। अगर इन्हेलर आप यूज करेंगे तो दमा के प्रसार में कमी होगी, दमा के प्रसार को आप अवरुद्ध कर सकेंगे। इन्हेलर लेना आपके लिए मैं समझता हूँ कि एक धर्म है, कर्तव्य तो छोड़ दीजिए, एक धर्म है। तो इसलिए हर दमा के मरीज, चाहे वो जवान वाला दमा हो, क्योंकि जवानी में भी दमा होता है, अपने चाइल्डहुड Asthma है, बचपन में दमा होता है, तो चाइल्डहुड Asthma में भी, बचपन के Asthma में जब हमने कर, हम कहते हैं कि जब थोड़े बच्चे बड़े हो जाते हैं उनको इन्हेलर देते हैं तो दो उनके अभिभावक हैं वो रिएक्ट करते हैं कि डॉक्टर साहब ये तो अंतिम वाली दवाई आपने दे दी, इन्हेलर तो दिया नहीं जाता है। तो मैं उनको ये समझाता हूँ कि इन्हेलर का इस्तेमाल करें, ठंड के मौसम में भी जो इन्हेलर लेते हैं उसको बराबर अपने साथ रखें, अगर नहीं लेते हैं तो किसी चिकित्सक की सलाह पर इन्हेलर रखें और ज़रा सा भी अगर सांस फूलने की गुंजाइश हो तुरंत इन्हेलर का सेवन करें तो आपको फ़ायदा रहेगा।
उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो बातें बताई हैं आपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। बहुत जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके डॉक्टर साहब से कोई और सवाल हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के जरिए बता सकते हैं। धन्यवाद।